Hello everyone, welcome to my youtube channel Studytime With Priyanka. So आज के इस वीडियो में हम आपके class 12 history book का एक न्यू चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, that is chapter number 10, colonialism and the countryside. So सबसे पहले हम लोग इन दोनों ही टर्म के मीनिंग को समझते हैं। सो colonialism को हिंदी में उपनिवेशवाद कहा जाता है। ये एक ऐसा प्रैक्टिस होता है जिसमें जो पावरफुल कंट्रीज़ होते हैं वे लोग अपने से कम पावरफुल कंट्रीज़ को डायरेक्टली कंट्रोल करते हैं। उन सारी कंट्रीज़ का जो रिसोर्सेज होता है वो अपने कंट्री के डेवलपमेंट के लिए इस्तेमाल करते हैं, अपने कंट्री के पावर एंड वेल्थ को इंक्रीज़ करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। सो, इस चैप्टर में हम लोग ब्रिटिश colonialism के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। ब्रिटिशर्स ने किस तरीके से इंडिया को अपना कॉलोनी बनाया था और इंडिया के रिसोर्सेज को किस तरीके से वे लोग अपने कंट्री के डेवलपमेंट के लिए इस्तेमाल करते थे, अपने कंट्री के पावर एंड वेल्थ को इंक्रीज करने के लिए इस्तेमाल करते थे। सो, इस चैप्टर में हम लोग उन्हीं के colonialism के प्रैक्टिस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। एंड कंट्री साइड का मतलब होता है ग्रामीण क्षेत्र यानी कि रूरल एरियाज। सो इस चैप्टर में खासकर हम लोग British colonialism in the countryside यानी कि ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले लोगों के ऊपर ब्रिटिशर्स के द्वारा जो कंट्रोल किया गया था, सो उसके बारे में हम लोग इस चैप्टर में डिस्कस करने वाले हैं। सो खासकर इस चैप्टर में कंट्री साइड यानी कि ग्रामीण क्षेत्रों के ऊपर ही फोकस किया गया है, रूरल एरियाज में रहने वाले लोगों के ऊपर फोकस किया गया है, उनके ऊपर ब्रिटिशर्स ने किस तरीके से कंट्रोल किया था, सो इन सारी चीज़ों के ऊपर ही फोकस किया गया है। सो नाउ अब हम लोग चैप्टर को डिटेल वे में डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं with the introduction of this chapter. So chapter के इंट्रोडक्शन में भी हमें यही बता रखा है कि आखिर हम लोग इस चैप्टर में कौन से कौन से टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं, क्या कुछ पढ़ने वाले हैं। सो, सबसे पहले तो हम लोग इस चैप्टर में कंट्री साइड में रहने वाले लोग यानी कि ग्रामीण क्षेत्र में रूरल एरियाज में रहने वाले जो लोग थे, सो उनके लिए कॉलोनियल रूल का क्या मतलब था, उनके लिए ब्रिटिशर्स के रूल का क्या मतलब था, सो इसके बारे में डिस्कस करेंगे। यानी कि ब्रिटिशर्स ने किस तरीके से ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले लोगों के ऊपर कंट्रोल किया था, सो ये हम लोग इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। सेकंड, हम लोग बंगाल के ज़मींदार के बारे में डिस्कस करेंगे, राजमहल हिल्स में रहने वाले पहाड़ीज एंड संथाल्स के लाइफ के बारे में डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ डेक्कन में रहने वाले लोगों के बारे में भी डिस्कस करेंगे। एंड थर्ड, हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि आखिर किस तरीके से इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने कंट्री साइड में यानी कि रूरल एरियाज में अपने राज, अपने रूल या फिर अपने कंट्रोल को स्टेबलाइज किया था। साथ ही साथ इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस तरीके से अपने रेवेन्यू पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट किया था उन सारे कंट्री साइड के एरियाज में, और कंट्री साइड में रहने वाले जो अलग-अलग सेक्शन ऑफ पीपल थे, सो उनके लिए इन सारे पॉलिसीज़ का क्या मतलब था, ये सारे ही रेवेन्यू पॉलिसीज़ उनके लाइफ को किस तरीके से चेंज करते थे, सो इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग इस चैप्टर में डिस्कस करने वाले हैं।
सो इंट्रोडक्शन को पढ़ने के बाद हमें क्लियरली ये समझ में आता है कि इस चैप्टर में खासकर COUNTRYSIDE के ऊपर ही फोकस किया गया है, यानी कि ग्रामीण क्षेत्रों के ऊपर फोकस किया गया है, रूरल एरियाज के ऊपर फोकस किया गया है। सो ब्रिटिशर्स ने आखिर किस तरीके से COUNTRYSIDE के ऊपर रूल किया था, किस तरीके से उन्होंने अपनी न्यू रेवेन्यू पॉलिसीज़ को COUNTRYSIDE में इम्प्लीमेंट किया था, सो इन सारी चीज़ों के ऊपर ही इस चैप्टर में खासकर फोकस किया गया है एंड हम लोग इस चैप्टर में इन्हीं सारी चीज़ों को डिस्कस करने वाले हैं। ना नेक्स्ट अगर हम लोग इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट सोर्सेज की बात करें तो पहला इंपॉर्टेंट सोर्स है revenue records and the surveys. So जब ब्रिटिशर्स COUNTRYSIDE में रेवेन्यू यानी कि टैक्स को कलेक्ट करते थे, सो उसका वो एक डिटेल रिकॉर्ड भी रखते थे। सो उस रेवेन्यू रिकॉर्ड से हमें उस टाइम पीरियड के कंडीशन के बारे में पता लगता है, हमें ये पता लगता है कि आखिर ब्रिटिशर्स COUNTRYSIDE में रहने वाले लोगों के ऊपर कितना ज़्यादा टैक्स इम्पोज करते थे। साथ ही साथ उस टाइम पीरियड के दौरान ब्रिटिश ऑफिशियल्स के द्वारा जो सर्वेस किया जाता था, लैंड के ऊपर जो सर्वे किया जाता था कि किस लैंड में हमें कितना ज़्यादा टैक्स को इम्पोज करना है, सो इन सारे ही रिकॉर्ड से हमें उस टाइम पीरियड के सिचुएशन के बारे में, कंडीशन के बारे में इंफॉर्मेशन मिलता है। ना जो सेकंड इंपॉर्टेंट सोर्स है वो है journals and accounts left by surveyors and travellers. So जो सर्वेयर्स होते थे यानी कि ऐसे लोग जो कि सर्वेस को कंडक्ट करते थे, एंड जो ट्रैवलर्स होते थे, चाहे हम लोग फॉरेन ट्रैवलर्स की बात करें या फिर इंडिया के ही ट्रैवलर्स की बात करें, सो, उन लोगों के द्वारा कुछ अकाउंट्स को लिखा गया था, कुछ रिपोर्ट को रेडी किया गया था, उनके जो जर्नल्स यानी कि उनके द्वारा जो मैगजीन्स लिखा गया था, जो डायरी लिखा गया था, सो उन सारी चीज़ों से भी हमें उस टाइम पीरियड के कंडीशन के बारे में इंफॉर्मेशन मिलता है। एंड जो थर्ड इंपॉर्टेंट सोर्स है वो है reports produce by inquiry commission. So कई बार क्या होता था, इन्वेस्टिगेशन के लिए एक कमीशन को अपॉइंट किया जाता था। सो, उस इंक्वायरी कमीशन के द्वारा जो भी रिपोर्ट को प्रोड्यूस किया जाता था, सो, उन सारे रिपोर्ट से भी हमें उस टाइम पीरियड के कंडीशन के बारे में इंफॉर्मेशन मिलता है। सो, ये तीन मेन इंपॉर्टेंट सोर्स है इस चैप्टर का। इन तीनों ही सोर्सेज से हमें उस टाइम पीरियड में COUNTRYSIDE में लोगों का कैसा कंडीशन था, ब्रिटिशर्स किस तरीके से अपने रेवेन्यू पॉलिसीज़ को COUNTRYSIDE में रहने वाले लोगों के ऊपर इम्पोज करते थे, सो इन सारी ही चीज़ों के बारे में हमें इन्फॉर्मेशन मिलता है। सो विद दिस चैप्टर का इंट्रोडक्शन कंप्लीट होता है। सो नाउ अब हम लोग चैप्टर के फर्स्ट टॉपिक को डिस्कस करते हैं, जिस टॉपिक का नाम है बंगाल एंड द ज़मींदार। सो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस टॉपिक में हम लोग खासकर बंगाल के बारे में एंड बंगाल में रहने वाले ज़मींदार के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। सो टॉपिक को डिस्कस करने से पहले अगर हम लोग थोड़ा सा ये डिस्कस करें कि आखिर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने इंडिया को किस तरीके से अपना कॉलोनी बनाया, इंडिया को किस तरीके से उन्होंने कंट्रोल किया। So battle of Plassey and battle of Buxar, ये दो इंपॉर्टेंट बैटल्स को जीतने के बाद ही ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना जो कंट्रोल है वो इंडिया में स्टेबलाइज कर दिया। So battle of Plassey and battle of Buxar जीतने के बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार एंड उड़ीसा का दीवानी राइट्स मिल गया from the Mughal ruler in 1765। So दीवानी राइट्स का मतलब क्या होता है? दीवानी राइट्स का मतलब होता है वो पावर जिसके थ्रू अब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी इन तीनों ही एरियाज में जो रेवेन्यू कलेक्शन है उसके रिगार्डिंग रूल्स बना सकती है, इन तीनों ही एरियाज के एडमिनिस्ट्रेशन को कंट्रोल कर सकती है। सो ब्रिटिशर्स के पास ये पावर आ गया कि अब वो बंगाल, बिहार एंड उड़ीसा में रेवेन्यू को कलेक्ट कर सकता है और इनडायरेक्टली बंगाल, बिहार एंड उड़ीसा के ऊपर रूल कर सकता है। सो कॉलोनियल रूल सबसे पहले बंगाल में ही स्टेबलाइज किया गया था। Bengal was the first province, first area जहां पे ब्रिटिशर्स के द्वारा कॉलोनियल रूल को स्टेबलाइज किया गया था। सो जैसे कि Bengal was the first province, first place जहां पे ब्रिटिशर्स ने अपने कॉलोनियल रूल को स्टेबलाइज किया था। सो ब्रिटिशर्स के द्वारा जो कुछ भी चेंजेस किए गए थे, सो उन सारे ही चेंजेस को सबसे पहले बंगाल में ही इंप्लीमेंट किया गया था। सो ब्रिटिशर्स के द्वारा रूरल सोसाइटी को रीऑर्डर किया गया था, उसको चेंज किया गया था। सो ये सब कुछ हमें बंगाल में ही सबसे पहले देखने को मिलता है। इसके अलावा ब्रिटिशर्स के द्वारा लैंड राइट्स को लेकर कुछ न्यू रूल्स बनाए गए थे। सो ये भी बंगाल में ही सबसे पहले स्टेबलाइज किया जाता है और न्यू रेवेन्यू सिस्टम को भी बंगाल में ही सबसे पहले स्टेबलाइज किया जाता है। सो एक माइंड में क्वेश्चन आया होगा कि आखिर बंगाल में ही ब्रिटिशर्स क्यों हर एक चीज़ को इंप्लीमेंट कर रहे थे। सो इसका रीज़न यही है that Bengal was the first province जहाँ पे जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने अपने कॉलोनियल रूल की शुरुआत की थी। सो हर एक चीज़ सबसे पहले वो बंगाल में ही लागू करवाते थे। सो विद दिस हमने टॉपिक नंबर वन का इंट्रोडक्शन कंप्लीट किया। ना टॉपिक नंबर वन का जो पहला सब टॉपिक है उसका नाम है an auction in Bardhaman. So auction का मतलब होता है नीलामी करना। एंड बर्धमान आज के टाइम पीरियड में वेस्ट बंगाल में जो बर्धमान सिटी है, सो उसी को पहले के टाइम पीरियड के दौरान वर्धमान कहा जाता था। सो 1793 में ब्रिटिशर्स के द्वारा बंगाल में एक न्यू रेवेन्यू पॉलिसी को इंट्रोड्यूस किया जाता है and that was the permanent settlement which was introduced by the governor general Charles Cornwallis. So governor general Charles Cornwallis के द्वारा 1793 में बंगाल में एक न्यू रेवेन्यू पॉलिसी को इंट्रोड्यूस किया जाता है एंड उसी न्यू रेवेन्यू पॉलिसी का नाम है परमानेंट सेटलमेंट। सो जो ईस्ट इंडिया कंपनी था उन्होंने अपने रेवेन्यू डिमांड को फिक्स कर दिया एंड जो कि हर एक जमींदार को पे करना था। सो जैसे कि इस रेवेन्यू पॉलिसी का नाम है परमानेंट सेटलमेंट। सो नाम से ही हमें ये पता चलता है कि ये एक ऐसा रेवेन्यू पॉलिसी था जिसमें जो रेवेन्यू था उसको परमानेंट कर दिया गया, उसको फिक्स कर दिया गया। So British East India company के द्वारा जो टैक्स रेवेन्यू है इसको फिक्स कर दिया गया एंड ये जो टैक्स रेवेन्यू है ये जमींदार के द्वारा पे किया जाना था। सो जमींदार क्यों पे कर रहे थे, सो ये सब कुछ हम लोग चैप्टर में अभी डिस्कस करेंगे, टॉपिक नंबर वन में ही डिस्कस करेंगे। सो फिलहाल के लिए आप लोग ये जान लो कि परमानेंट सेटलमेंट के अंडर में जो ईस्ट इंडिया कंपनी था उन्होंने अपने रेवेन्यू डिमांड को फिक्स कर दिया एंड वो जो रेवेन्यू डिमांड था वो जमींदार को पे करना था। एंड अगर जमींदार अपने रेवेन्यू डिमांड को पे नहीं कर पाते थे, ये जो फिक्स्ड रेवेन्यू है इसको पे नहीं कर पाते थे, देन जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी होता था वो जमींदार के सारे स्टेट्स, स्टेट्स का यहाँ पे मतलब है large areas of land. So जमींदार के जितने भी लार्ज एरियाज ऑफ लैंड होते थे उसको ऑक्शन करवा दिया जाता था, यानी कि उसकी नीलामी करवा दिया जाता था अपने रेवेन्यू को रिकवर करने के लिए। सो, इसी का हमें एक एग्जाम्पल दे रखा है। सो 1797 में हमें एक ऐसा ही ऑक्शन देखने को मिलता है इन बर्धमान, यानी कि हमें एक ऐसा ही नीलामी देखने को मिलता है।
सो बर्धमान के जो राजा थे, अब राजा से यहाँ पे मतलब है पावरफुल जमींदार। सो बर्धमान के जो पावरफुल जमींदार थे उनके जितने भी महल्स थे, महल्स का मतलब होता है स्टेट्स यानी कि large areas of land. So Bardhaman के राजा के पास ज़्यादातर जो लार्ज एरियाज ऑफ लैंड थे उसको सोल्ड कर दिया गया, उसकी नीलामी कर दी गई। एंड इसका रीज़न क्या था? सो बर्धमान के जो राजा थे वो अपना जो रेवेन्यू था, अपना जो फिक्स्ड रेवेन्यू था जो कि उन्हें ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को पे करना था, सो उस चीज़ को वो पे नहीं कर पा रहे थे, बहुत ही ज़्यादा डेप्थ हो गया था। सो इसी वजह से उनके जितने भी स्टेट्स थे उनको ऑक्शन कर दिया गया, यानी कि उसकी नीलामी कर दी गई। सो ऑक्शन में हमें क्या देखने को मिलता है? सो ऑक्शन में कई सारे परचेसर्स आते हैं एंड जो स्टेट्स है वो उसी व्यक्ति को मिलता है जो कि सबसे हाईएस्ट बीडर लगाता है, यानी कि जो सबसे हाईएस्ट बोली लगाता है। सो मूवीज़ में आप लोगों ने देखा होगा कि आखिर किसी भी चीज़ की नीलामी किस तरीके से किया जाता है। बहुत सारे लोग आते हैं और जब भी किसी भी चीज़ को सोल्ड किया जाता है देन एक फिक्स्ड अमाउंट रखा जाता है एंड जो भी व्यक्ति ज़्यादा बीडर यानी कि ज़्यादा बोली लगाता है उसी व्यक्ति को वो चीज़ मिल जाता है। सो ऐसा ही कुछ हमें ऑक्शन यानी कि नीलामी वर्तमान में भी देखने को मिलता है। सो बर्धमान के राजा के पास भी जितने भी स्टेट्स थे, जितने भी लार्ज एरियाज ऑफ लैंड थे उसको नीलाम किया जाता था एंड जो भी परचेसर जितना ज़्यादा बोली लगा पाता था उसी परचेसर को वो एरियाज ऑफ लैंड मिल जाता था। बट यहाँ पे भी हमें एक ट्विस्ट देखने को मिलता है। जनरली जो कलेक्टर थे उनके द्वारा एक ट्विस्ट को डिस्कवर किया गया एंड वो ट्विस्ट ये था कि जितने भी परचेसर आते थे उस नीलामी में, सो ज़्यादातर जो परचेसर्स होते थे वो राजा के ही सर्वेंट या फिर एजेंट होते थे, यानी कि वो ज़मींदार के ही नौकर होते थे या फिर उन्हीं के एजेंट होते थे। एंड यही लोग राजा के स्टेट्स को बाय कर लेते थे on behalf of their master, यानी कि ज़मींदार के स्टेट्स को ही बेचा जा रहा है एंड ज़मींदार ने अपने ही एजेंट को परचेसर में बिठा रखा है एंड जो उनके एजेंट होते थे वही लोग ज़मींदार के स्टेट्स को खरीदते थे। सो इनडायरेक्टली उन सारी ज़मीन के ऊपर ज़मींदार का ही कंट्रोल होता था। ज़मींदार किसी भी हालत में अपने लैंड के ऊपर जो उनका कंट्रोल था उसको लूज़ नहीं करना चाहते थे। सो दिखावे के लिए तो हमें लग रहा है कि ज़मींदार का जो स्टेट्स है, जो एरियाज ऑफ लैंड है उसको बेचा जा रहा है, बट रियलिटी हमें कुछ और ही देखने को मिलता है। ज़मींदार के एजेंट्स के द्वारा ही वो लैंड परचेस किया जाता है एंड अगेन ज़मींदार का ही उन सारी एरियाज ऑफ लैंड में राइट हमें देखने को मिलता है, कंट्रोल हमें देखने को मिलता है। सो उस टाइम पीरियड में लगभग 90% जो सेल होता था, जो ऑक्शन होता था, सो वो बहुत ही ज़्यादा फॉल्स होता था, वो सिर्फ और सिर्फ दिखावे के लिए ही किया जाता था। सो राजा के जितने भी स्टेट्स होते थे उसको पब्लिकली तो सोल्ड किया जाता था, बट, अ, ज़मींदार का ही अपने ज़मींदारी के ऊपर, अपने एरियाज ऑफ लैंड के ऊपर कंट्रोल होता था। So with this topic number 1.1 complete होता है। आई होप कि आपको ये टॉपिक बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। सो, इस पूरी स्टोरी को जानने के बाद अब हमारे माइंड में काफ़ी सारे क्वेश्चन अराइज हो रहे होंगे। सबसे पहले तो ये क्वेश्चन कि आखिर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा बंगाल में परमानेंट सेटलमेंट को लागू क्यों करवाया गया था। सेकंड क्वेश्चन ये है कि आखिर जमींदार के द्वारा इन सारे फिक्स्ड रेवेन्यू को पे क्यों किया जाता था। एंड थर्ड क्वेश्चन ये है कि आखिर जमींदार उन सारे फिक्स्ड रेवेन्यू डिमांड को कंपनी को पे क्यों नहीं कर पाते थे। सो इन सारे ही क्वेश्चन का आंसर हमें टॉपिक नंबर फर्स्ट में ही मिलेगा। सो नाउ अब हम लोग टॉपिक नंबर 1.2 को डिस्कस करते हैं। सो टॉपिक नंबर 1.2 में आपको अपने पहले क्वेश्चन का आंसर मिलेगा कि आखिर परमानेंट सेटलमेंट को इम्पोज क्यों किया गया था, इंप्लीमेंट क्यों किया गया था बंगाल में। सो टॉपिक नंबर टू का नाम है the problem of unpaid revenue. So इसमें हम लोग ये भी जानेंगे कि आखिर जो ज़मींदार थे वो लोग रेवेन्यू को पे क्यों नहीं कर पाते थे। सो, सबसे पहले तो हम लोग कुछ रीजंस के बारे में डिस्कस करते हैं for imposing permanent settlement. Bengal में एक न्यू रेवेन्यू पॉलिसी को क्यों इम्पोज किया गया था, परमानेंट सेटलमेंट को क्यों इम्पोज किया गया था, सो, उसके कुछ रीजंस को हम लोग डिस्कस करते हैं। सो, पहला जो रीजन था वो ये था कि by introducing the permanent settlement, permanent settlement को इंट्रोड्यूस करने के बाद ब्रिटिश ऑफिशियल्स को ये लगा कि बंगाल को जब से हम लोगों ने कॉन्क्वेस्ट किया है सो तब से हम लोग बहुत सारे प्रॉब्लम्स को फेस कर पा रहे हैं। सो परमानेंट सेटलमेंट के द्वारा वो सारे जो प्रॉब्लम्स है उसको सॉल्व किया जा सकता है। सो आखिर ब्रिटिशर्स क्या प्रॉब्लम फेस कर रहे थे? सो सेवनटीन हंड्रेड एंड सेवेंटीज़ के बाद से ही बंगाल के इकोनॉमी में हमें क्राइसिस देखने को मिलता है, सीरियस प्रॉब्लम्स देखने को मिलता है। सो, बंगाल में हमें कई बार रिपीटेड फेमाइन देखने को मिल रहा था, यानी कि भूखमारी देखने को मिल रहा था, एंड बंगाल में जो एग्रीकल्चर आउटपुट था वो भी बहुत ही ज़्यादा डिक्लाइन हो गया था। सो, ब्रिटिशर्स ने बंगाल का दीवानी राइट इसीलिए लिया था कि उसके थ्रू वो प्रॉफिट कमा सके, बंगाल में वो हाई टैक्स को इम्पोज करे, रेवेन्यू डिमांड को इम्पोज करे एंड उस टैक्स के द्वारा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमा सके। बट जिस टाइम पीरियड से उन्होंने बंगाल को कैप्चर किया है, बंगाल के ऊपर कॉन्क्वेस्ट किया है, सो तब से लेकर बंगाल का जो कंडीशन था, जो इकोनॉमिक कंडीशन था वो अच्छा नहीं चल रहा था। सो इस वजह से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को उतना ज़्यादा प्रॉफिट नहीं मिल पा रहा था। सो ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने ये सोचा कि अगर हम लोग परमानेंट सेटलमेंट को इम्पोज कर दे, यानी कि टैक्स रेवेन्यू को परमानेंट बना दे, फिक्स बना दे, देन जो भी हो, चाहे जैसा भी कंडीशन हो, पीजेंट्स को ये फिक्स अमाउंट पे करना ही पड़ेगा। सो, इसके थ्रू वो अपने प्रॉफिट को इंक्रीज करने की कोशिश कर रहे थे, ये जो प्रॉब्लम था इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश कर रहे थे। सो, इसी वजह से ब्रिटिशर्स के द्वारा बंगाल में परमानेंट सेटलमेंट रेवेन्यू पॉलिसी को इंप्लीमेंट किया गया। सो, ये था पहला रीजन। ना सेकंड रीजन ये था कि ब्रिटिश ऑफिशियल्स को ये लगा कि अगर हमें बंगाल में agriculture, trade and revenue resources को इंक्रीज करना है देन वो तभी पॉसिबल है जब एग्रीकल्चर के ऊपर इन्वेस्टमेंट को किया जाएगा। सो अगर एग्रीकल्चर के ऊपर इन्वेस्टमेंट किया जाएगा देन एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होगा, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन अगर अच्छा हुआ देन ट्रेड भी बहुत ज़्यादा अच्छा होगा, एंड अगर एग्रीकल्चर एंड ट्रेड बहुत ज़्यादा अच्छा हुआ देन जो रेवेन्यू रिसोर्सेज है वो भी बहुत ही ज़्यादा हाई होगा। सो, इस चीज़ को भी सोचकर ब्रिटिशर्स ने बंगाल में परमानेंट सेटलमेंट को स्टेबलाइज किया था, इंप्लीमेंट किया था। एंड कंपनी ऑफिशियल्स के द्वारा ये सोचा गया कि पीजेंट्स तभी अपने एग्रीकल्चर प्रोडक्शन में ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करेंगे जब उन्हें प्रॉपर्टी का राइट मिलेगा, जब उन्हें सिक्योरिटी मिलेगा कि उनका जो प्रॉपर्टी है वो हमेशा के लिए उनके पास ही रहेगा। जब उनका जो रेवेन्यू डिमांड है उसको फिक्स कर दिया जाएगा, सो तभी जो पीजेंट्स है वो लोग अपने एग्रीकल्चर प्रोडक्शन के ऊपर इन्वेस्ट करेंगे। सो इस चीज़ को मैं आप लोगों को थोड़ा सा समझाती हूँ। सो कंपनी ऑफिशियल्स के द्वारा ये सोचा गया कि पीजेंट्स तभी अपने एग्रीकल्चर प्रोडक्शन पे ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करेंगे जब उन्हें लगेगा कि ये जो इन्वेस्टमेंट हम कर रहे हैं इससे हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा। सो कंपनी ऑफिशियल्स के द्वारा सबसे पहले तो पीजेंट्स को ये सिक्योरिटी दिया गया कि आपका जो प्रॉपर्टी है वो आपका ही रहेगा, हमें सिर्फ और सिर्फ रेवेन्यू चाहिए, हमें सिर्फ और सिर्फ टैक्स चाहिए।
साथ ही साथ कंपनी के द्वारा जो टैक्स रेवेन्यू है उसको भी फिक्स कर दिया गया। सो इससे क्या होगा, पीजेंट्स को पता रहेगा कि हम लोग जितना भी प्रोडक्शन करें इतना परसेंट जो टैक्स है वो हमें कंपनी को देना ही पड़ेगा। सो इससे क्या होगा, जो पीजेंट्स है वो लोग ज़्यादा मेहनत करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि अगर वो ज़्यादा प्रोडक्शन करते हैं तो जितना भी प्रॉफिट होगा वो पीजेंट्स अपने पास रखेंगे, क्योंकि कंपनी अब अपने टैक्स अमाउंट को इंक्रीज नहीं कर सकता है। कंपनी के द्वारा टैक्स अमाउंट को फिक्स कर दिया गया। सो अगर पीजेंट्स अपने लैंड में ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन कर पाता है, ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमा पाता है, देन उस प्रॉफिट का जो शेयर है वो उसे ईस्ट इंडिया कंपनी को नहीं देना पड़ेगा। ईस्ट इंडिया कंपनी ये नहीं बोल सकता है कि आपने इस साल ज़्यादा प्रोडक्शन किया है, आपको ज़्यादा प्रॉफिट मिला है, देन हमें ज़्यादा टैक्स दीजिए। सो ये चीज़ नहीं कर सकता है British East India Company. So इसी वजह से भी कहीं ना कहीं ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा परमानेंट सेटलमेंट को इम्प्लीमेंट किया गया। ना जो थर्ड रीजन है वो ये है कि अगर ब्रिटिशर्स परमानेंट सेटलमेंट को इंट्रोड्यूस करता है, यानी कि जो रेवेन्यू डिमांड है उसको फिक्स कर देता है, देन इसके थ्रू कंपनी को रेगुलरली रेवेन्यू मिलता ही रहेगा। सो जैसे कि हम लोगों ने कुछ प्रॉब्लम्स के बारे में डिस्कस किया जिसके थ्रू कंपनी को रेगुलरली रेवेन्यू नहीं मिल पा रहा था। सो अगर जो कंपनी है वो अपने रेवेन्यू को फिक्स कर देगा कि आखिर जो भी कंडीशन हो हमें नहीं पता, मेरा जो रेवेन्यू रेट है वो हमें टाइम पे चाहिए, देन इससे क्या होगा, कंपनी को रेगुलरली पैसा मिलते ही रहेगा। कंपनी के पास भी एक आइडिया होगा कि किन सारे एरियाज ऑफ लैंड से हमें कितना पेमेंट मिलेगा, तो उसके थ्रू वो अपना जो पॉलिसीज है फर्दर उसको भी बना सकता है। ना जो फोर्थ रीज़न है वो ये है कि इवन जो एंटरप्रेन्योर्स होंगे, जो बिजनेसमैन होंगे, सो वो लोग भी श्योर होंगे कि उनको अपने इन्वेस्टमेंट में प्रॉफिट मिलेगा। यानी कि एंटरप्रेन्योर्स के द्वारा अगर एग्रीकल्चर फील्ड में कुछ भी इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है, पैसा लगाया जा रहा है, देन इन्वेस्टमेंट करके पैसा लगा के जो भी प्रॉफिट होगा सो वो प्रॉफिट एंटरप्रेन्योर्स को भी मिलेगा। उस प्रॉफिट को उन्हें ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ शेयर नहीं करना पड़ेगा। सो ये भी एक रीज़न था जिसकी वजह से परमानेंट सेटलमेंट को इम्पोज किया गया, इंप्लीमेंट किया गया। ना जो फिफ्थ रीजन है वो ये है कि अगेन ब्रिटिश ऑफिशियल्स के द्वारा ये सोचा गया कि अगर हम लोग बंगाल में परमानेंट सेटलमेंट को इंप्लीमेंट करेंगे देन इसके थ्रू बंगाल में yeoman farmers and rich land owner class का इमरजेंस होगा। सो ह्यूमन farmers ऐसे farmers को कहा जाता है जिनके पास अपना खुद का लैंड होता है, जो कि अपने खुद के लैंड में प्रोडक्शन करते हैं। सो ब्रिटिशर्स के द्वारा ये कहा गया कि बंगाल में yeoman farmers and rich land owner class का इमरजेंस होगा, क्योंकि परमानेंट सेटलमेंट के द्वारा farmers बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं। जितना ज़्यादा वो लोग इन्वेस्ट करेंगे, जितना ज़्यादा प्रोडक्शन करेंगे एंड जो भी प्रॉफिट होगा वो उन्हीं को मिलेगा। सो प्रॉफिट के कारण अब farmers का अपना खुद का लैंड होगा एंड जो लैंड ओनर्स थे वो लोग भी बहुत ज़्यादा रिच हो जाएंगे। एंड अगेन इसकी वजह से उनके पास जो भी कैपिटल है, जो भी पैसा है, सो उन सारे कैपिटल को वो एग्रीकल्चर को इंप्रूव करने में इन्वेस्ट करेंगे एंड जैसे ही एग्रीकल्चर और ज़्यादा इंप्रूव होगा देन उन लोगों को और ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा। एंड जो सिक्स्थ रीजन है वो ये है कि ब्रिटिशर्स के द्वारा ये भी सोचा गया कि जैसे कि परमानेंट सेटलमेंट को ब्रिटिशर्स के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा लॉन्च किया गया, इंट्रोड्यूस किया गया, देन इसके थ्रू जो भी पीजेंट्स रहेंगे वो लोग कंपनी के प्रति बहुत ही ज़्यादा लॉयल होंगे, क्योंकि कंपनी की वजह से ही उनको इतना ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा।
बट ब्रिटिशर्स ने ये जो कुछ भी सोचा था कंपनी ऑफिशियल्स के द्वारा जो भी प्लानिंग बनाया गया था कि अगर हम लोग परमानेंट सेटलमेंट को इम्पोज करेंगे देन इसके थ्रू हमें ये सब पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिलेगा, बट ऐसा कुछ भी नहीं होता है। नेक्स्ट आप लोग ये देखोगे कि परमानेंट सेटलमेंट की वजह से इवन जो रिच जमींदार थे वो लोग भी बहुत ही ज़्यादा पोर हो जाते हैं एंड उनके पास जो अपना खुद का पावर था सो वे सारी ही पावर उनसे छीन लिया जाता है। सो परमानेंट सेटलमेंट का एक बहुत ही नेगेटिव इंपैक्ट हमें देखने को मिलता है। ना नेक्स्ट हमें जमींदार के बारे में ही बता रखा है। सो, जब ब्रिटिशर्स के द्वारा परमानेंट सेटलमेंट को इम्पोज किया गया सो उस टाइम पीरियड में अब कंपनी के ऑफिशियल्स को एक ऐसे पर्सन की ज़रूरत थी जो कि परमानेंट सेटलमेंट के एग्रीमेंट को उनके साथ साइन करेगा, जो कि हर एक विलेजेस से रेवेन्यू को कलेक्ट करके उनको लाके देगा। अब कंपनी के ऑफिशियल्स तो हर एक विलेजेस में जाएंगे नहीं रेवेन्यू को कलेक्ट करने के लिए, उनके द्वारा सिर्फ और सिर्फ रेवेन्यू पॉलिसीज़ को बनाया जाएगा। सो कलेक्शन का जो काम है, सो कलेक्शन के काम को करने के लिए उन्हें एक परफेक्ट व्यक्ति की ज़रूरत थी। सो परमानेंट सेटलमेंट के अंडर में बंगाल के जो राजास थे, यानी कि जो पावरफुल जमींदार थे एंड जो तालुकदार्स थे, तालुकदार्स भी ऐसे लोगों को कहा जाता है जिनके पास अपना टेरिटोरियल यूनिट होता है, काफ़ी सारे लैंड होते हैं। सो बंगाल के जो राजा एंड जो तालुकदार थे, सो उन्हीं को जमींदार कहा गया, उन्हीं के साथ परमानेंट सेटलमेंट के एग्रीमेंट को साइन किया गया। यानी कि कंपनी ऑफिशियल्स के द्वारा बंगाल के राजा एंड तालुकदार को चूज किया गया कि यही लोग टैक्स कलेक्शन का काम करेंगे एंड इन्हीं दोनों लोगों को कलेक्टिवली जमींदार कहा जाता है। सो जमींदार को ही ये ड्यूटी दिया गया कि ये जो परमानेंट टैक्स रेवेन्यू है, ये जो परमानेंट रेवेन्यू डिमांड है जो कि कंपनी के द्वारा फिक्स किया गया है, सो जमींदार को ही ये पेमेंट करना है। सो जमींदार का एक्चुअल मीनिंग तो ये होता है कि एक ऐसा व्यक्ति जिनके पास काफ़ी सारे लैंड है, काफ़ी सारी ज़मीन है, जो लैंड ओनर होते हैं विलेज का, उन्हीं को ज़मींदार कहा जाता है। बट परमानेंट सेटलमेंट में हमें ये देखने को मिलता है कि स्टेट के जो रेवेन्यू कलेक्टर थे सो उनको यहाँ पे ज़मींदार कहा गया। सो ज़मींदार के अंडर में काफ़ी सारे विलेजेस होते थे, ज़मींदार का काफ़ी सारे विलेजेस के ऊपर कंट्रोल होता था, लगभग 400 विलेजेस के ऊपर कंट्रोल होता था। सो इन्हीं सारे विलेजेस को ज़मींदारी कहा जाता है। सो हर एक जो ज़मींदारी होता था वो एक रेवेन्यू स्टेट को फॉर्म करता था। यानी कि मान लीजिए कि अगर किसी भी ज़मींदार के अंडर में लगभग 100 विलेजेस है, सो ये 100 विलेजेस का जो ग्रुप है ये उनका एक ज़मींदारी हो गया एंड इसी को एक रेवेन्यू स्टेट भी कहा गया। सो कंपनी के द्वारा हर एक पीजन के ऊपर टैक्स अमाउंट को फिक्स नहीं किया जाता था एंड ये करना पॉसिबल भी नहीं था क्योंकि उस टाइम पीरियड के दौरान काफ़ी सारे पीजन्स होते थे, काफ़ी सारे फार्मर होते थे। सो हर एक पीजन के लैंड को एग्जामिन करना एंड फिर उसके अकॉर्डिंग उसके ऊपर टैक्स को फिक्स करना, सो ये करना पॉसिबल नहीं होता था। सो इसी वजह से कंपनी के द्वारा ये जो रेवेन्यू स्टेट यानी कि ये जो ग्रुप ऑफ विलेजेस है, सो ग्रुप ऑफ विलेजेस के ऊपर परमानेंट रेवेन्यू को फिक्स कर दिया जाता था एंड ये जमींदार का ड्यूटी बनता था कि ये जो परमानेंट रेवेन्यू डिमांड है ये जमींदार कंपनी को पे करे। सो कंपनी के द्वारा हर एक रेवेन्यू स्टेट के ऊपर परमानेंट रेवेन्यू को फिक्स कर दिया जाता था एंड वो जो रेवेन्यू स्टेट है वो जिस भी जमींदार के अंडर में होगा, सो उसी जमींदार का ये ड्यूटी बनता है कि वो कंपनी के ये जो फिक्स्ड रेवेन्यू अमाउंट है उसको पे करे। तो जमींदार के अंडर में जितने भी विलेजेस होते थे, सो हर एक विलेजेस से वो रेंट यानी कि टैक्स को कलेक्ट करता था एंड कंपनी का जो भी फिक्स टैक्स है उसको वो पे करता था, जो भी फिक्स्ड रेवेन्यू है उसको वो पे करता था एंड जो डिफरेंसेस होता था वो उसका इनकम होता था। सो इस चीज़ को भी मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करती हूँ कि मान लीजिए कि कंपनी के द्वारा एक रेवेन्यू स्टेट में लगभग 5000 का जो रेवेन्यू डिमांड है उसको फिक्स किया गया। एंड इस रेवेन्यू स्टेट का जो भी ज़मींदार है उसके द्वारा मान लीजिए कि लगभग 7000 का कलेक्शन किया गया। सो ये जो डिफरेंसेस है, यानी कि 5000 उन्होंने कंपनी को दे दिया एंड बाकी का जो 2000 रुपीज़ है सो वो ज़मींदार का इनकम होता था। सो ज़मींदार जितना ज़्यादा कलेक्शन कर पाते थे उतना ही ज़्यादा ज़मींदार को प्रॉफिट मिलता था, क्योंकि जो कंपनी है वो अब अपना जो रेवेन्यू डिमांड है उसको बढ़ा नहीं सकती है, जो रेवेन्यू डिमांड है वो उतना ही रहेगा। सो ज़मींदार के पास भी एक बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी था कि अगर ज़मींदार ज़्यादा से ज़्यादा कलेक्शन कर पाता है देन जो भी एक्स्ट्रा कलेक्शन होगा वो उसका प्रॉफिट होगा, वो उसका इनकम होगा। सो ज़मींदार को कंपनी को रेगुलरली पे करना था, ऐसा नहीं था कि ज़मींदार डिले कर सकता है। जो भी फिक्स्ड डेट है उसी दिन पे ज़मींदार को जो परमानेंट रेवेन्यू है उसको पे करना पड़ता था। और अगर ज़मींदार उस परमानेंट रेवेन्यू को पे नहीं कर पाता था तो उनके जितने भी स्टेट्स है उसकी नीलामी कर दी जाती थी, ना कि पीजेंट्स के स्टेट की नीलामी की जाती थी। सो ज़मींदार के ऊपर ये एक बहुत ही बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी भी था कि अगर वो कलेक्शन नहीं कर पाता है देन उसके बदले में उनके जितने भी लैंड्स है उसको नीलाम कर दिया जाएगा। So with this topic number 1.2 complete होता है। आई होप कि आपको अपने कुछ क्वेश्चंस का आंसर मिल गया होगा। ना जो हमारे नेक्स्ट टॉपिक है उस टॉपिक का नाम है why zamindar defaulted on payment. So इस टॉपिक में हम लोग ये जानने वाले हैं कि आखिर ज़मींदार टाइम पे अपने पेमेंट को पे क्यों नहीं कर पाते थे, ये जो फिक्स्ड रेवेन्यू अमाउंट था ये ज़मींदार आखिर पे क्यों नहीं कर पाते थे। सो उन सारे रीजंस के बारे में ही हम लोग इस टॉपिक में डिस्कस करने वाले हैं। सो कंपनी ऑफिशियल्स के द्वारा ये सोचा गया कि अगर हम लोग अपने रेवेन्यू डिमांड को फिक्स कर लेंगे तो इसकी वजह से कहीं ना कहीं जो ज़मींदार है उनको भी एक सिक्योरिटी मिलेगा। सिक्योरिटी इस बात का मिलेगा कि अगर ज़मींदार के द्वारा एग्रीकल्चर प्रोडक्शन में इन्वेस्ट किया जा रहा है, पैसा लगाया जा रहा है, देन उसका जो रिटर्न है वो ज़मींदार को ऑफकोर्स मिलेगा, क्योंकि अब जो भी प्रॉफिट होगा उस प्रॉफिट के ऊपर कंपनी का कोई भी शेयर नहीं होगा। सो अगर ज़मींदार के द्वारा ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है एग्रीकल्चर प्रोडक्शन के ऊपर, सो इन्वेस्टमेंट करने से जो भी एक्स्ट्रा प्रोडक्शन होगा, जो भी एक्स्ट्रा रेवेन्यू कलेक्शन होगा, सो वो ज़मींदार का ही रहेगा। सो इससे ज़मींदार को कहीं ना कहीं एक सिक्योरिटी मिला कि अगर मैं ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स को कलेक्ट कर लेता हूँ देन एक्स्ट्रा टैक्स मुझे कंपनी को नहीं देना पड़ेगा। जो भी फिक्स्ड अमाउंट है, जो भी फिक्स्ड रेवेन्यू है, सिर्फ और सिर्फ उसी फिक्स्ड रेवेन्यू को ही मुझे कंपनी को देना है। कंपनी को इस बात से कोई भी मतलब नहीं था कि ज़मींदार के द्वारा कितना ज़्यादा कलेक्शन किया जा रहा है, ज़मींदार के द्वारा कितना ज़्यादा प्रॉफिट कमाया जा रहा है। So this encourage them to improve their state, यानी कि प्रॉफिट की वजह से जो ज़मींदार है वो अपने स्टेट्स यानी कि अपने जो भी विलेजेस है, जो भी एरियाज ऑफ लैंड है, जो एग्रीकल्चर फील्ड है, सो उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करते हैं। बट जब 1793 में परमानेंट सेटलमेंट को इंट्रोड्यूस किया गया, सो उसके शुरुआत के डिकेड्स में ही हमें ये देखने को मिला कि कई सारे ऐसे ज़मींदार थे जो कि उस फिक्स्ड रेवेन्यू डिमांड को पे नहीं कर पा रहे थे। सो प्रॉफिट कमाना तो दूर की बात था, ज़मींदार उस फिक्स्ड रेवेन्यू को ही पे नहीं कर पा रहे थे। सो नेक्स्ट हम उन सारे रीजंस के बारे में ही डिस्कस करेंगे कि आखिर ज़मींदार उन सारे पेमेंट्स को पे क्यों नहीं कर पाते थे।
सो, जो पहला रीजन है वो है that the initial demands were very high, यानी कि शुरुआत में जो डिमांड रखा गया था, जो फिक्स अमाउंट रखा गया था वो बहुत ही ज़्यादा हाई था। सो ब्रिटिशर्स बहुत ही ज़्यादा चालाक थे, ऐसा नहीं था कि वो लोग ज़मींदार को रिच बनाना चाहते थे, पीजेंट्स को रिच बनाना चाहते थे। सो ये सिर्फ और सिर्फ ज़मींदार को एक सपना दिखाया गया था कि परमानेंट सेटलमेंट के एग्रीमेंट को साइन करने के बाद आप बहुत ही ज़्यादा रिच हो जाओगे, बट एक्चुअल में हमें कुछ और ही देखने को मिलता है। सो, आखिर कंपनी के द्वारा इनिशियल रेवेन्यू डिमांड को इतना ज़्यादा हाई क्यों रखा गया था? सो, इसका रीज़न ये है कि कंपनी ऑफिशियल्स के द्वारा ये सोचा गया कि ये जो रेवेन्यू डिमांड है ये तो परमानेंटली फिक्स है, अब हम लोग इसको चेंज नहीं कर सकते हैं। सो फ्यूचर में जब प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ेगा, जब कल्टीवेशन बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंड होगा एंड इसके कारण से जब पीजेंट्स के द्वारा, ज़मींदार के द्वारा बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट कमाया जाएगा, इनकम कमाया जाएगा, सो उस इनकम में हमारा शेयर नहीं होगा। सो इसी वजह से पहले से कंपनी के द्वारा जो रेवेन्यू अमाउंट है उसको बहुत ही ज़्यादा बढ़ा के रखा गया ताकि फ्यूचर में जब ज़मींदार को बहुत ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा देन उसके थ्रू कंपनी भी प्रॉफिट कमा सके। सो कंपनी को कोई भी लॉस ना हो, सो इसी वजह से कंपनी के द्वारा शुरुआत से ही रेवेन्यू डिमांड को बहुत ही ज़्यादा हाई रखा गया था। बट इस वजह से कहीं ना कहीं जो ज़मींदार थे वे लोग पेमेंट नहीं कर पाते थे, वे लोग फिक्स्ड रेवेन्यू को पे नहीं कर पाते थे। बट कंपनी के द्वारा ये भी कहा गया कि ज़मींदार के ऊपर ये जो बर्डन है सो ये बर्डन धीरे धीरे डिक्लाइन हो जाएगा जब एग्रीकल्चर प्रोडक्शन इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा, जब एग्रीकल्चर प्रोडक्शन का जो प्राइस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा, जब ज़मींदार प्रॉफिट कमाना स्टार्ट करेंगे देन धीरे धीरे ये जो बर्डन है ये उतर जाएगा। बट शुरुआत में ज़मींदार को थोड़ा सा प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा। कई बार ऐसा होता था कि ज़मींदार को अपना खुद का पैसा लगाना पड़ता था उस फिक्स्ड रेवेन्यू को पे करने के लिए। सो इससे ज़मींदार को बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ा एंड इसी वजह से ज़मींदार रेगुलरली पेमेंट नहीं कर पाते थे। सो ये था पहला रीज़न। ना सेकेंड रीज़न ये है कि ये जो हाई डिमांड था, ये जो हाई रेवेन्यू था, इसको इम्पोज किया गया था in the time period of 1790s। सो वो जो टाइम पीरियड था उस टाइम पीरियड के दौरान एग्रीकल्चर प्रोड्यूस का जो प्राइस था वो बहुत ही ज़्यादा डिप्रेस था, यानी कि वो बहुत ही ज़्यादा कम था। एंड इस वजह से विलेज में रहने वाले जो रायत थे, यानी कि जो पीजेंट्स थे, जो farmers थे, उनको बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्टी होता था ज़मींदार को ड्यूज पे करने के लिए, यानी कि ज़मींदार को टैक्स अमाउंट पे करने के लिए। सो, जब ज़मींदार farmer से ही टैक्स को कलेक्ट नहीं कर पाएंगे देन वो किस तरीके से कंपनी को पेमेंट प्रोवाइड करेंगे। सो, इस वजह से भी ज़मींदार कई बार रेवेन्यू डिमांड को पे नहीं कर पाते थे। ना जो थर्ड रीजन है वो है that the revenue was invariable regardless of the harvest and had to be paid punctually. यानी कि जो रेवेन्यू डिमांड था वो परमानेंटली फिक्स था, वो कांस्टेंट था, उसको किसी भी हालत में चेंज नहीं किया जा सकता था रिगार्डलेस ऑफ द हार्वेस्ट। यानी कि अगर मान लीजिए कि एग्रीकल्चर प्रोडक्शन या फिर जो हार्वेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा खराब हुआ है, किसी एरिया में बहुत ज़्यादा सूखापन पड़ गया है, किसी एरिया में बारिश नहीं हुआ है, सो किसी भी रीज़न की वजह से अगर हार्वेस्ट बहुत ही बुरी तरीके से खराब हो जाता था देन ऐसे सिचुएशन में भी जो रेवेन्यू था उसको चेंज नहीं किया जाता था, उसको पंचुअली यानी कि टाइम टू टाइम पे करना ही पड़ेगा। एंड इनफैक्ट सनसेट लॉ के अकॉर्डिंग जिस दिन जमींदार को टाइम दिया जाता था कि इस पर्टिकुलर डे में आपको जो रेवेन्यू अमाउंट है इसको पे करना है, सो उस दिन के सनसेट तक यानी कि सूरज डूबने तक अगर जमींदार उस पेमेंट को नहीं दे पाता था देन जमींदार के जितने भी स्टेट्स होते थे उनको ऑक्शन यानी कि उसकी नीलामी कर दिया जाता था। ना जो फोर्थ रीजन है वो है that the permanent settlement initially limited the power of the zamindar to collect rent from the raiyat and manage his zamindari.
यानी कि परमानेंट सेटलमेंट में हमें ये भी देखने को मिलता है कि जमींदार के पास जो पावर था उसको भी लिमिट कर दिया गया। सो जमींदार अब अपने पावर का भी इस्तेमाल नहीं कर सकता था farmers से टैक्स को कलेक्ट करने के लिए, अपनी जमींदारी को मैनेज करने के लिए। सो परमानेंट सेटलमेंट के एग्रीमेंट को साइन करने के बाद जमींदार के द्वारा अपने काफ़ी सारे पावर्स को भी लिमिट किया गया। सो कंपनी के लिए ज़मींदार इंपॉर्टेंट थे क्योंकि बिना ज़मींदार के ये जो पूरा ही परमानेंट सेटलमेंट का रेवेन्यू पॉलिसी था ये काम नहीं करेगा। सो कंपनी के लिए ज़मींदार इंपॉर्टेंट थे, but on the same time company ये भी चाहता था कि वो ज़मींदार के ऊपर कंट्रोल करे, ज़मींदार को रेगुलेट करे, ज़मींदार के पास जो ऑटोनॉमी है, जो अथॉरिटी है, जो पावर है, उसको रेस्ट्रिक्ट करे, उसको कंट्रोल करे। सो, जमींदार की पावर को लिमिट करने के लिए सबसे पहले कंपनी के द्वारा जमींदार के पास जो ट्रुप्स थे, सो हम लोगों ने प्रीवियस के चैप्टर में डिस्कस किया था कि जमींदार अपने पास अपने ट्रुप्स को भी रखते थे। सो जमींदार के जो ट्रुप्स थे सबसे पहले उसको डिस्बैंड कर दिया गया। जमींदार के द्वारा जो कस्टम ड्यूटीज लगाया जाता था, यानी कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट के ऊपर जमींदार के द्वारा कुछ टैक्स को इम्पोज किया जाता था, सो उस टैक्स को भी अबलाइज किया गया। साथ ही साथ जमींदार के द्वारा अपने विलेजेस में जो कचहरीज या फिर कोर्ट को स्टेबलाइज किया जाता था, जिसके थ्रू वो अपना डिसीजन देते थे, जस्टिस देते थे लोगों को, सो उस चीज़ को भी कंट्रोल किया गया under the supervision of a collector appointed by the company. So company के द्वारा एक कलेक्टर को अपॉइंट किया गया एंड वो जो कलेक्टर है वो अब इन सारी चीज़ों को सुपरवाइज कर रहा था। सो इसके थ्रू भी जमींदार के पास जो पावर था वो बहुत ही ज़्यादा लिमिट हो गया। सो जमींदार के पास लोकल जस्टिस को ऑर्गेनाइज करना, लोकल पुलिस को ऑर्गेनाइज करना, ये सारे जो पावर थे, सो ये सारे ही पावर अब जमींदार के पास से चले गए थे। सो ओवर टाइम जो कलेक्टोरेट थे, जो कलेक्टर थे, वो एक अल्टरनेटिव सेंटर ऑफ अथॉरिटी के रूप में इमर्ज हो रहे थे एंड जो कि जमींदार की पावर को रेस्ट्रिक्ट कर रहे थे। जमींदार के द्वारा जो कुछ भी किया जा सकता था, सो उन सारी चीज़ों को कलेक्टर के द्वारा रेस्ट्रिक्ट किया जाता था एंड जमींदार के बदले में अब कलेक्टोरेट एक अल्टरनेटिव सेंटर ऑफ अथॉरिटी के रूप में इमर्ज हो रहे थे। सो विद दिस हम लोगों ने फोर इंपॉर्टेंट रीजंस को डिस्कस किया जिसकी वजह से जमींदार रेगुलरली रेवेन्यू अमाउंट को पे नहीं कर पाते थे। सो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ऐसे क्या रीजंस थे जिसकी वजह से जमींदार पेमेंट नहीं कर पाते थे, आखिर कंपनी के द्वारा परमानेंट सेटलमेंट को क्यों इंप्लीमेंट किया गया था। सो इन सारे क्वेश्चंस का आंसर आप लोगों को टॉपिक नंबर वन में ही मिल जाएगा। एंड अगर आपको ये सारे नोट्स चाहिए then please join my Telegram channel, link आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नेक्स्ट हमें बता रखा है about the problems faced by zamindar. So ये चार मेन तो रीजन थे ही जिसकी वजह से जमींदार पेमेंट नहीं कर पाते थे, बट इसके अलावा भी जमींदार के द्वारा और भी कई सारे प्रॉब्लम्स को फेस किया जाता था जिसके थ्रू जमींदार पेमेंट नहीं कर पाते थे। सो, जिस तरीके से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा खुद कलेक्शन नहीं किया जाता था, खुद वो लोग विलेजेस में जाके रेवेन्यू को कलेक्ट नहीं करते थे, सिमिलरली उसी तरीके से जमींदार भी खुद हर एक विलेजेस में नहीं जाते थे रेवेन्यू को कलेक्ट करने के लिए, बल्कि जमींदार के जो ऑफिसर होते थे जिनको अमला कहा जाता है, सो उनके द्वारा रेवेन्यू को कलेक्ट किया जाता था, रेंट को कलेक्ट किया जाता था। यही लोग अलग अलग विलेजेस में जाते थे और farmers से रेंट को कलेक्ट करते थे। बट रेवेन्यू को कलेक्ट करना, रेंट को कलेक्ट करना, ये एक रिपीटेड प्रॉब्लम था। सो किन सारे प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ते थे इन सारे ऑफिसर्स को। सो जो पहला प्रॉब्लम है वो ये है कि कई बार बहुत ही ज़्यादा बैड हार्वेस्ट होता था, यानी कि एग्रीकल्चर प्रोडक्शन इतना ज़्यादा अच्छा नहीं होता था। साथ ही साथ कई बार एग्रीकल्चर प्रोड्यूस का जो प्राइस होता था वो भी बहुत ही ज़्यादा कम होता था। सो इस वजह से रायत को यानी कि पीजेंट्स को बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्टी फेस करना पड़ता था अपने टैक्स अमाउंट को पे करने के लिए। सो इस वजह से भी जमींदार के ऑफिसर के द्वारा कलेक्शन को नहीं किया जाता था।
ना जो सेकंड रीज़न है वो ये है कि कई सारे ऐसे भी पीजन्स होते थे जो कि जानबूझकर पेमेंट करने में डिले करते थे, लेट करते थे। जो थर्ड रीज़न है वो ये है कि विलेज में रहने वाले जो रिच रायत होते थे जिनको जोतेदार कहा जाता है एंड जो विलेज हेडमैन होते थे जिनको मंडल कहा जाता है, सो वो लोग बहुत ही ज़्यादा खुश होते थे ज़मींदार को ट्रबल में देखकर, ज़मींदार को परेशानी में देखकर। सो उनका ज़मींदार के साथ इतना ज़्यादा अच्छा रिलेशन नहीं होता था। सो ज़मींदार को जब प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ रहा है, ज़मींदार को जब बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है, सो इस चीज़ को देखकर वो बहुत ज़्यादा खुश होते थे एंड वो लोग भी पेमेंट करने में बहुत ही ज़्यादा डिले करते थे। एंड जो फोर्थ रीज़न है वो ये है कि ज़मींदार के द्वारा कई बार कंप्लेन भी किया जाता था कि ये सारे जो पीजन्स है ये लोग टाइम पे टैक्स प्रोवाइड नहीं कर पा रहे, बट जो जुडिशियल प्रोसेस होता था वो आज की तरह ही पहले के टाइम पीरियड में भी बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग प्रोसेस होता था। सो इस तरीके से भी ज़मींदार को पेमेंट करने में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ता था। सो इन सारी रीजंस की वजह से ज़मींदार टाइम पे पेमेंट नहीं कर पाते थे एंड एज अ रिजल्ट ज़मींदार के जो स्टेट्स होते थे उसको नीलाम कर दिया जाता था। सो टॉपिक नंबर 1.3 भी कंप्लीट होता है। ना जो हमारे नेक्स्ट टॉपिक है वो है टॉपिक नंबर 1.4 द राइज ऑफ जोतेदार्स। सो इस टॉपिक में हम लोग जोतेदार्स के राइज के बारे में पढ़ेंगे, उनका पोजीशन विलेज में किस तरीके से इंक्रीज होता है, सो उसके बारे में डिस्कस करेंगे। सो एटीन सेंचुरी के टाइम पीरियड के दौरान परमानेंट सेटलमेंट की वजह से जमींदार के पास जो पावर था वो बहुत ही ज़्यादा डिक्लाइन होने लगा and on the same time North Bengal में रिच पीजन्स का एक न्यू ग्रुप का इमरजेंस हुआ। सो रिच पीजन्स का ये जो न्यू ग्रुप था सो इसी को जोतेदार कहा गया। नेक्स्ट हमें ये बता रखा है कि आखिर एटीन सेंचुरी के टाइम पीरियड के दौरान जोतेदार इतना ज़्यादा रिच कैसे हो गए, क्या वो फैक्टर्स थे, क्या वो रीजन थे जिसकी वजह से जोतेदार के पास जो पावर था वो बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज होने लगा। सो, जो पहला फैक्टर है वो ये है कि जोतेदार के पास भी वास्ट एरियाज ऑफ लैंड होते थे, कई सारी ज़मीनें होते थे एंड कुछ कुछ केसेस में तो हमें ये देखने को मिलता है कि कई सारे जोतेदार के पास लगभग थाउजेंड एकड़ ऑफ लैंड होता था। सो, अगर किसी व्यक्ति के पास इतने सारे लैंड है देन ऑफकोर्स उसका जो पोजीशन है वो बहुत ही ज़्यादा हायर होगा, वो बहुत ही ज़्यादा रिच होगा। जो सेकंड फैक्टर है वो ये है कि जोतेदार के द्वारा इवन जो लोकल ट्रेड एक्टिविटीज़ होता था वो भी कंट्रोल किया जाता था। साथ ही साथ जोतेदार के द्वारा मनी लैंडिंग भी किया जाता था, यानी कि अगर किसी भी पोर पीजन को पैसा चाहिए, लोन चाहिए, कर्ज चाहिए अपने एग्रीकल्चर प्रोडक्शन को करने के लिए, देन जोतेदार के द्वारा ही वो कर्ज दिया जाता था। एंड इसके अलावा जोतेदार जो पोरर कल्टीवेटर्स होते थे, जो गरीब कल्टीवेटर्स होते थे, सो उनके ऊपर भी अपने पावर को एक्सरसाइज करता था। एंड जो थर्ड रीजन है वो ये है कि जैसे कि जोतेदार के पास भी कई सारे एरियाज ऑफ लैंड होते थे एंड उन सारे लैंड में वो खुद तो कल्टीवेशन कर नहीं पाते थे, सो जोतेदार के जो लार्ज एरियाज ऑफ लैंड थे, सो उन सारे लैंड में शेयर क्रॉपर्स के द्वारा कल्टीवेशन किया जाता था। सो शेयर क्रॉपर्स ऐसे farmers को कहा जाता है जो कि अपने खुद के लैंड में नहीं बल्कि दूसरों के लैंड में कल्टीवेशन करते हैं। सो वो लोग अपने खुद के प्लाव का इस्तेमाल करते हैं दूसरों के लैंड में प्लाविंग करने के लिए, वो लोग दूसरों के लैंड में अपना लेबर सर्विस को प्रोवाइड करते हैं। एंड फिर जो भी हार्वेस्ट होता था, जो भी प्रोडक्शन होता था, फिफ्टी परसेंट वो अपने पास रखता था और फिफ्टी परसेंट वो जोतेदार को दे देता था। सो इन सारे कारणों से हमें पता चलता है कि जोतेदार बहुत ही ज़्यादा रिच हो चुके थे एटीन सेंचुरी के टाइम पीरियड के दौरान। एंड इसका मेन रीज़न यही है कि जोतेदार के पास भी कई सारे एरियाज ऑफ लैंड होते थे।
ना नेक्स्ट हमें जोतेदार के पावर्स के बारे में बता रखा है। सो, गाँव में जोतेदार इवन जमींदार से भी बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होते थे। सो, जैसे कि जोतेदार गाँव में रहते थे एंड वो डायरेक्टली गाँव में रहने वाले जो विलेजर्स होते थे उनके ऊपर कंट्रोल करते थे, वेरेस जो जमींदार होते थे वो लोग अर्बन एरियाज में रहते थे, शहरों में रहते थे। सो, इसी वजह से जोतेदार का विलेजेस में डायरेक्ट कंट्रोल होता था। थर्ड पॉइंट ये है कि अगर जमींदार के द्वारा कुछ भी एफर्ट लगाया जाता था गांव में जामा को इंक्रीज करने के लिए, सो जामा का मतलब रेवेन्यू टैक्स ही होता है। सो अगर जमींदार के द्वारा कुछ भी एफर्ट्स लगाया जाता था विलेजेस में टैक्स को इंक्रीज करने के लिए, देन जोतेदार के द्वारा उसको स्ट्रांगली रेसिस्ट किया जाता था, उसको रोका जाता था। फोर्थ पॉइंट ये है कि जोतेदार इवन जो जमींदारी ऑफिशियल्स होते थे जो कि रेवेन्यू को कलेक्ट करने के लिए आते थे, सो उनको भी रोका जाता था, उनको भी प्रिवेंट किया जाता था from collecting the rent. Next point ये है कि जोतेदार इवन रायट्स यानी कि जो भी दूसरे पीजन्स होते थे उनको मोबिलाइज करते थे अगेंस्ट द जमींदार। उनको ये कहते थे कि आप लोग रेवेन्यू पेमेंट में डिले करो, आप लोग जल्दी रेवेन्यू पेमेंट ना दो, जमींदार को परेशान करो। सो इस तरीके से भी जोतेदार अपने पावर को एक्सरसाइज करने की कोशिश करते थे। एंड अगर जमींदार के द्वारा परमानेंट रेवेन्यू डिमांड को पे नहीं किया जाता था कंपनी को, देन कंपनी के द्वारा उनके जितने भी स्टेट्स है, उनके जितने भी लार्ज एरियाज ऑफ लैंड है, सो उसको नीलाम कर दिया जाता था अपने रेवेन्यू को रिकवर करने के लिए। सो, जो जोतेदार होते थे वो लोग भी परचेसर्स के रूप में उस नीलामी में जाते थे एंड वो लोग जमींदार के लैंड को परचेस करते थे। So their emergence weaken the authority of zamindar in Bengal. So जोतेदार की इमरजेंस की वजह से बंगाल में जमींदार का जो अथॉरिटी था, जमींदार के पास जो पोजीशन था, जो पावर था, वो धीरे धीरे बहुत ही ज़्यादा डिक्लाइन होने लगा। Now at the last line हमें गांव में रहने वाले rich peasants and village headman के बारे में बता रखा है, जिनको मंडल्स कहा जाता है। सो, ये लोग भी धीरे धीरे countryside में यानी कि ग्रामीण क्षेत्र में एक इंपॉर्टेंट कमांडिंग फिगर के रूप में इमर्ज हो रहे थे। एंड किसी किसी प्लेसेस में इन सारे ही लोगों को हावलेदार्स या फिर घंटीदार्स भी कहा जाता था। सो विद दिस हमारा टॉपिक नंबर 1.4 कंप्लीट होता है। So rest of the topic will discuss in our next video. आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं। आई होप कि आपको सारे ही टॉपिक्स बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गए होंगे। सो, अगर आपको समझ में आ रहा है देन प्लीज़ एक बार कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा, मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। एंड अगर आपको आज का ये एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा then please like my video and please अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। एंड अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है देन प्लीज़ जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। एंड साथ ही साथ अगर आपको अपने class 12 history के दूसरे चैप्टर्स का भी एक्सप्लेनेशन वीडियो देखना है then please check out my description box. Description box में आपको class 12 history का playlist का लिंक मिल जाएगा। सो नाउ आज के इस वीडियो का एंड करते हैं। So now see you all soon in my next video. Till then bye bye and stay tuned with my channel and thanks for watching my video.